नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। लॉकडाउन के दो हफ्ते तो ख़त्म हो चुके हैं, अब देखना है कि अब लॉकडाउन ख़त्म होने वाला है या नहीं, या इसको और भी बढ़ाया जाएगा और इसका असर सीधा हमारे देश के अर्थव्यवस्था पे पड़ने वाला है। वो आप समझ सकते हैं। बहुत लोग जो अभी ये वीडियो देख रहे हैं घर पे बैठ के, आप लोगों की भी आमदनी ख़त्म हो चुकी होगी अगर आप किसी दुकान में काम करते हैं या कहीं पे आप ओला उबर चलाते हैं या आप ऐसा कोई काम करते हैं जहाँ पे आपको हर रोज़ नौकरी करनी पड़ती है ताकि आपके घर में पैसे आए, या आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं। जी हाँ, क्योंकि लेटेस्ट जो आंकड़े हमारे सामने आ रहे हैं CMIE से, centre for monitoring of Indian economy, जो कि एक प्राइवेट कंपनी है जो सारा इकोनॉमिक डेटा कलेक्ट करती है, क्योंकि आप जानते हैं कि सरकार तो उतना करती नहीं है। उनका कहना है कि 100 में से जो काम ढूंढ रहे हैं या काम कर रहे थे, तेईस लोग, तेईस लोग अप्रैल के पहले हफ्ते में बेरोजगार हो गए हैं। और इन पर क्या असर हो रहा है, इसको और डिटेल में जानने के लिए आज इसी का हम हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। तो जैसे मैंने आपको बताया कि 23% लोग, ये CMIE का डेटा है, हमारे देश में पहले हफ्ते में अप्रैल के बेरोजगार हो गए थे। ये पहले हफ्ते का आंकड़ा है और अभी तो दो हफ्ते खत्म होने वाले हैं और मेरा मानना है कि जो आंकड़े आएंगे अब वो और भी खतरनाक और भी बदतर होंगे। क्यों? क्योंकि हमारे देश में 40% जो लोग हैं, 40% लोग, ये CSDS और अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी का एक सर्वे हुआ था 2017, 18, 19 में, उसमें उन्होंने लगभग ये निकाला था कि 40% लोग जो काम करते हैं उनको हर रोज़ पैसा मिलता है, यानी कि वो दिहाड़ी के मजदूर हैं। बाकी रहे आपके 60% लोग, उनको कब मिलता है? उनमें से 6% को हफ्ते में एक बार मिलता है। सिर्फ 26%, यानी कि 100 लोग जो काम करते हैं हमारे देश में, उनमें से सिर्फ 26 लोगों को सैलरी रेगुलर मिलती है, मंथली सैलरी मिलती है, यानी कि मासिक सैलरी मिलती है। 28% लोग बाकी जो है वो ऐसे हैं जिनका कोई फिक्स्ड इनकम नहीं है। ये नहीं है कि आज पैसा आएगा कल पैसा आएगा, कभी एक दिन में आता है, कभी एक हफ्ते में आता है, कभी एक महीने में आता है, कभी-कभी तो आता ही नहीं है। तो आप देखिए कि लगभग हमारे देश में चौहत्तर प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो लॉकडाउन होगा तो बहुत ही मुश्किल में पड़ जाएंगे। और अब तो लॉकडाउन के दो हफ्ते से ज़्यादा हो चुका है, तो आप सोचिए क्या हाल हो रहा होगा ऐसे लोगों का। एक और चीज़ आप देखिए आंकड़ा, और ये सरकार का आंकड़ा है, सरकार का अपना आंकड़ा है, ये कोई प्राइवेट सर्वे का आंकड़ा नहीं है। इसको कहते हैं पीएलएफएस सर्वे और पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे। उसमें क्या आंकड़ा निकल कर आ रहा है? उसमें आंकड़ा निकल कर आ रहा है कि हमारे देश में सतहत्तर प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनके पास रेगुलर नौकरी नहीं है, कोई सैलरी नहीं मिलता उनको, रेगुलर काम उनके पास नहीं है, सतहत्तर प्रतिशत लोग। और जो बाकी तेईस प्रतिशत लोग हुए, तेईस प्रतिशत लोगों को क्या इनको नौकरी में पेड लीव मिलता है कि अगर वो नौकरी में नहीं गए या बुखार हो गया, कुछ हो गया, तो क्या इनको पैसे या सैलरी मिलेगी? जी नहीं। इनमें से भी आधे से ज़्यादा लोगों को, आधे से ज़्यादा लोगों को कोई भी पेड लीव नहीं मिलता है। यानी कि उनको अगर बुखार हुआ या घर में कुछ भी काम हुआ तो उनको उस दिन की नौकरी का पैसा नहीं मिलेगा। अब आप समझ लीजिए इसका असर क्या है। इसका असर है कि मैंने सतहत्तर प्रतिशत लोग तो आपको बताया जो डेली वर्कर हैं, कॉन्ट्रैक्ट पे हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, वो तो गई, उनके पास तो पेड लीव है ही नहीं, उनको तो तभी पैसा मिलेगा जब वो काम करेंगे। दूसरे हैं जो तेईस प्रतिशत, उनमें भी आधे से ज़्यादा लोगों के पास पेड लीव नहीं है। दोनों को ऐड कर लीजिए तो नब्बे प्रतिशत लोग जो हमारे देश में कामगार हैं, नब्बे प्रतिशत लोग, उनको पेड लीव नहीं मिलता है। तो चाहे सरकार जितना भी बोल दे, और कुछ कुछ कंपनियां कर भी रही है, इसीलिए सिर्फ तेईस प्रतिशत बेरोजगार है, नहीं तो नब्बे प्रतिशत बेरोजगार होते। सरकार कह रही है, कंपनियां भी कर रही है, लोगों को पैसे दे रही है, घर बैठे पैसे दे रही है, कुछ एसेंशियल सर्विसेज चल रहे हैं, आप जानते हैं, उनका काम अभी भी चल रहा है। लेकिन आप समझ लीजिए कि ज़्यादा दिन ये चलेगा, ज़्यादा दिन ये चलेगा तो कंपनियां भी पैसे नहीं दे पाएगी। बहुत सारी कंपनियों ने अभी ही फरलो कर दिया है, अनपेड लीव कर दिया है लोगों का। हाँ, आप घर पे बैठिए, आपकी नौकरी नहीं जा रही है, लेकिन जब तक आप घर पे हैं आपको सैलरी नहीं मिलेगा। Rajiv Bajaj, जो कि बजाज स्कूटर है, मोटरसाइकिल है, आप जानते हैं, इनके मालिक हैं बजाज, Rajiv Bajaj का कहना है कि अभी तक हम किसी की छटाई नहीं कर रहे हैं, किसी की नौकरी का पैसा नहीं काट रहे हैं, लेकिन अगर ये लॉकडाउन ज़्यादा दिन चलेगा तो हमारे लिए भी पॉसिबल नहीं है, हम भी नहीं दे पाएंगे, उतना पैसा नहीं है, तो हमको सबकी नौकरी छटाई हम नहीं करेंगे, लेकिन पैसा तो काटना पड़ेगा, सैलरी काटना पड़ेगा, उनकी दिहाड़ी भी काटनी पड़ेगी। ये सिर्फ Rajiv Bajaj नहीं कह रहे, Rajiv Bajaj तो खुल के कह रहे हैं, लेकिन बहुत लोग ऐसे हैं वो कह रहे हैं कि इससे बहुत सारा नुकसान हो सकता है और बहुतों की नौकरी जा सकती है। अब हम देखते हैं कि कि हमारे देश में जो लोग हैं जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, मैंने आपको बोला कि 77% ऐसे लोग हैं जो सेल्फ एम्प्लॉयड है, यानी कि स्वरोजगार करते हैं, उनको किसी ने नौकरी नहीं दे रखा है, या तो वो दिहाड़ी के मजदूर हैं। ये जो 77% है, इसमें से 77 में से लगभग 52% यानी कि दो तिहाई से ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो सेल्फ एम्प्लॉयड यानी कि स्वरोजगार करते हैं। अब स्वरोजगार लग के लगता है कि अरे ये तो बिजनेस के लोग हो गए, यानी हमारे देश में आधे लोग, बावन प्रतिशत काम करने वाले लोग ऐसे हैं जो बिजनेस करते हैं खुद का। वाह, बहुत बढ़िया है, इनके पास तो बहुत पैसा होगा। जी एक चीज याद रख लीजिए कि इनका जो मीडियन सैलरी है, मीडियन सैलरी या मीडियन अर्निंग क्या है, मीडियन मतलब है, मीडियन होता है मिड पॉइंट, यानी उससे 50% लोग उससे कम अर्न करते हैं। मीडियन सैलरी यानी कि पचास, आधे से ज्यादा लोग, आधे लोग उस साइड पे हैं, ये आठ हजार रुपए महीने का, आठ हजार रुपए महीने का आधे लोग उससे कम अर्न करते हैं जो स्वरोजगार करते हैं। और इसमें 60% जो स्वरोजगार करते हैं वो तो कृषि में है, बाकी कितने रहे? 40%, यानी कि स्वरोजगार करने वालों में से 40% लोग ऐसे हैं जो कृषि या गैर कृषि चीजों में काम करते हैं। और इनमें से 27%, इनमें से 27% यानी कि एक चौथाई से ज्यादा खुद को सीईओ या डायरेक्टर कहते हैं। अब आप कहेंगे कि सीईओ डायरेक्टर मतलब तो ये तो बहुत अमीर होंगे। जी आधे लोग सीईओ डायरेक्टर जो कहते हैं उनका मासिक आय ग्यारह हजार चार सौ रुपए से कम है। अब बात करते हैं जो लोग दुकानों में काम करते हैं, जिनको शॉप असिस्टेंट कहा जाता है, और उनका मीडियन अर्निंग सिर्फ दस हजार रुपए है। ड्राइवर लगभग 8 से 9% है ड्राइवर, और उनका भी मीडियन अर्निंग सिर्फ दस हजार रुपए है। और उसके बाद आते हैं टेक्सटाइल और गारमेंट में काम करने वाले लोग, इनका मीडियन आय साढ़े पाँच हजार। फूड प्रोसेसिंग में काम करने वाले लोग, मीडियन अर्निंग सिर्फ ढाई हजार रुपए। फिर आते हैं जो बाजार में स्टॉल खोल के रखते हैं, छोटे दुकानदार हैं, उनका मीडियन आय है सिर्फ आठ हजार रुपए महीने। और आखिर में आते हैं जो रोड पे सामान बेचते हैं, ठेले पर सामान बेचते हैं, इनका मीडियन आय हुआ सात हजार रुपए। अब आप सोच लिए, इनके पास सेविंग हो नहीं सकती, इनके पास कोई भी बचत नहीं है, अगर वो काम नहीं करेंगे तो उनके पास खाना नहीं होगा। इसीलिए हमने देखा था कैसे लाखों में ये जो डेली काम करने वाले हैं, दिहाड़ी मजदूर हैं, माइग्रेंट है, बहुत लोग गांव से आए, वो गांव वापस जाने की कोशिश कर रहे थे। इसका यही बड़ा कारण है क्योंकि उनके पास बचत नहीं है, वो अगर हर रोज काम नहीं करेंगे तो वो खा नहीं पाएंगे। ये तो है स्वरोजगार वाले। आप जानते हैं कि हमारे देश में दिहाड़ी मजदूर जो हैं उनमें से एक बड़ा बड़ा तबका जो है वो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं। कहीं पे रोड बनाते हैं, कहीं पे घर बना रहे, कहीं पे ऑफिस बना रहे हैं, कंस्ट्रक्शन का काम। गांव से आते शहरों में ज्यादातर काम करते हैं।
एक सर्वे अभी अभी हुआ है, जनसाहस बोल के एक एनजीओ है, उन्होंने सर्वे किया है, लगभग 4000 मजदूरों का अभी अभी किया है लॉकडाउन के बाद का, और उनका कहना है कि 90% लोगों का, 90% जो कंस्ट्रक्शन वर्कर हैं उनकी जो आय है ख़त्म हो चुके हैं, उन्हें कोई भी पैसा इस वक्त नहीं मिल रहा है। सरकार ने कहा था कि जो कंस्ट्रक्शन वर्कर हैं उन वो रजिस्टर्ड हैं, बहुत सारे कंस्ट्रक्शन वर्कर रजिस्टर्ड हैं, तो इन कंस्ट्रक्शन वर्कर जो रजिस्टर्ड हैं उनको हम पैसे देंगे। अब आप देखिए कि ये सर्वे में निकल कर आ रहा है कि चौरानवे प्रतिशत जो कंस्ट्रक्शन वर्कर हैं वो रजिस्टर्ड नहीं हैं, उनको कोई भी सरकारी सपोर्ट नहीं मिलने वाला है। तो एक तरफ काम नहीं है, धंधा नहीं है, जा नहीं पा रहे कहीं पे, दूसरी तरफ सरकारी सपोर्ट भी नहीं मिलेगा। मोदी सरकार ने बहुत कुछ अनाउंस किया है, आप जानते हैं, उनमें से है कि जनधन अकाउंट में औरतों को पैसे मिलेंगे, लोगों को पाँच पाँच किलो का फ्री राशन मिलेगा, साथ में सात किलो का राशन तीन रुपए में मिलेगा, दो रुपए में मिलेगा, ऐसे बताया गया है। लेकिन बहुत जगहों पे ऐसे राशन नहीं मिल रहे हैं। आप हेडलाइन खोल के देख लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि बहुत जगह पे राशन नहीं मिल रहा है। कहीं पे जो किसान हैं उनका ये फसल काटने का वक्त है, फसल काट के उन्होंने रखा हुआ है, तो उनको न्यूनतम जो सपोर्ट प्राइस मिलता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, वो नहीं मिल रहा है। हाँ, आपको न्यूज़ रिपोर्ट भर भर के मिल जाएगा। एलपीजी तीन महीने तक फ्री में एलपीजी बांटने की बात थी, जो गरीब लोग हैं, लगभग कहा गया था आठ करोड़ औरतों को ये मिलेगा, और आप देख लीजिए कि वहाँ पर भी ये मुश्किल हो रहा है, ये पहुंच नहीं पा रहा है। ऐसे न्यूज़ रिपोर्ट भरे हुए हैं, यानी कि जो सरकार ने लगभग पंद्रह दिन पहले अनाउंस किया था अभी तक उसको लागू नहीं कर पाई है। इसलिए आप देख रहे हैं कि जगह-जगह पर लोगों को जाकर सारा जो सोशल डिस्टेंसिंग की बात है इसको तोड़कर मुफ्त का खाना जहां पे बट रहा है वहां पे लाइन लगाकर खाना लेना पड़ रहा है। इतना बुरा हाल शायद पिछले तीस सालों में देश का नहीं हुआ है। और इतना कहना पड़ेगा कि सरकार कुछ नहीं कर पा रही, सरकार ने कुछ नहीं किया। लॉकडाउन किया है ज़रूर, उन्होंने कहा था, और हम जानते हैं बचपन से, आपने भी सुना होगा कि जान है तो जहान है, लेकिन जान सिर्फ ये CORONAVIRUS नहीं लेगी, भूखमरी भी जान ले सकती है, और इसलिए सरकार को और भी ज़्यादा करना पड़ेगा, बहुत प्रोएक्टिव तरीके से करना पड़ेगा, जो अभी तक वो कर नहीं पाई है, उसमें फेल हुई है।